हलो गैज मैं खुशी वेल्कम टू दे नियो स्टाक चैनल हम एक आज एक ऐसे मंदिर के बारे में बताने जा रहे है जो कि शिव मंदिर है और वहां पर एक नाग दिखा गया है और नाग जो कि शिवलिंग की भक्ती में लीन था और जब पुजारी भी आया तब पुजारी से डराने और फन फिलाए वहां पर हीट डटा रहा तो चलिए जानते हैं कहां का मामला है और कैसे वह भक्ती में लीन था वह साप तो हम उसके बारे में हम आज की नियूज में आपको बताने जा रहे है पर उसे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करके और अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक ठोकते हो ज़रूर जाइए तो शुरू करते हैं आज की नियूज आप लोगों को तो सबको पता है कि सावन का महीना चल रहा है और सावन के महीने में हरहर महादेव की बहुत ज़्यादा पूजा की जाती है और उनका फेवरिट मन्थ माना जाता है ये जो सावन का महीना होता है और सावन के महीने में सब लोगों उनके पूजा में लीन रह के दमोहा जिले का है और वहाँ पर एक मंदिर है जो कि शिव मंदिर है और वहाँ पर एक नाग अचानक से शिवलिंग के पास आ गया और शिवलिंग के पास आके अचानक से वो भक्ती करने लग गया आप लोग फोटोस तो वगरा देखी रहे होंगे कि वहाँ पर वो स्फन खिलाए वहां पर खड़ा है और उसका कभी भी ध्यान नहीं हट रहा है शिवलिंग से और वो पूजा पाठ किये जा रहा है अपनी भक्ती में लीन है और वहां पर जब अचानक से पुजारी जी अंदर आये और अंदर आके उसको दूर करने के भगाने की कोशिश की अपने ह शिवलिंग की भक्ती में लीन और उसके बाद भी किसी को कुछ ने किया इतना विशाल है वो और जैसे कि सब लोग पूजा करते हैं शिव की और उसी तरीके से ये नाग देवता भी वहां पर पूजा करने के लिए आये थे क्योंकि सावन का महीना चल रहा है माला जाता है कि वासुकी भगवान शिव भगवान के परम भक्त थे उनकी भक्ती जब स्टार्टिंग में उन्होंने ही शिवलिंग का निर्मान किया था और उन्होंने ही पूजा करने शुरू की थी और उनकी पूजा से भगवान शिव बहुत ही ज़ादा प्रसन होए थे और प्रसन होने के बाद नाग लोग का भी उनको अधिकारी बना दिया गया और उसके बाद जैसे कि आप लोगों ने काफी बार देखा होगा कि काफ़े सरे केसेज भी सुने होगे कि शिवलिंग के ऊपर नाग लिपते हुए हैं और आपने तो देखा ही होगा कि शिव की जब भी आप तस्वीरे देखते हो तब शिव के गले में नाग देवता हमेशा ही रहते हैं सावन का महीना चल रहा है और शिव भगवान की पूजा भी हो रही है और आप लोगों को पता भी होगा कि इसी महीने नाग पंचमी भी आती है और उस वक्त नाग पूजा वगरा भी होती है तो लोग नाग देव की भी पूजा करते हैं और शिव भगवान की भी पूजा करत और उसका परिवार हमेशा ही खुश रहता है और उसके जो बिजनस रहता है और उसके बिजनस में भी हमेशा ही तरक्की होती है तो गैस अगर आप भी भगवान शिव की पूजा कर रहे हो और नाग पंच में की वेट कर रहे हो और आप भी अपने घर में नाग पंच में मनाते हो और जाके पूजा पाट करते हो तो प्लीज हमें कमेंट करके जरूर कीजिए हमें कमेंट नाग देवता करके और या तो हर ह विखर महादेव करके हमें प्लीज कमेंट करके जरूर बताईए और अगर आज की जानकारी आपको अच्छी लगिया तो जाते जाते एक लाइक ठोकते हो जरूर जाइए अगर अभी तख भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द जल्द चैनल को आइकन को भी दबा दीजिए जिसकी वजह से आप और हम साथ में जूड़े रहें और आप तक हम नहीं नीज लेकर आपाएं इसी की साथ मैं लेती हूं इजाज़त बाबाई टेक्या नमस्कार